कैसे हो बच्चों? बच्चों, आज हम पाठ पढ़ेंगे पाठ दस, क्योंजी मल और कैसे कस लिया। देखो बच्चों, इनसे मिलिए, ये हैं क्योंजी मल। बात बात पर पूछ देते हैं क्यों क्यों क्यों। भले ही आपसे जवाब देते बने या नहीं, पता नहीं क्यों। और ये हैं उनके दोस्त कैसे कस लिया। ये भी कोई काम, कोई कम नहीं। मौका लगते ही पूछ देते हैं कैसे कैसे कैसे। भूले भटके कभी दोनों से एक साथ मुलाकात हो गई तो क्यों और कैसे के बीच ही भटकते रहेंगे आप। क्यों क्यों क्यों, कैसे कैसे कैसे, पढ़िए और पता कीजिए। देखो बच्चों, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो उनका उनके मुंह से बार बार एक ही बात निकलती रहती है, जैसे क्यों जी मल से क्यों क्यों क्यों, और कैसे कस लिया से कैसे कैसे कैसे। तो देखो बच्चों, जब इस तरह की बातें होती हैं तो हमें क्या लगता है कि हम हम उन उनसे बोर हो जाते हैं, ठीक है। और उनके साथ मुलाकात करने में भी हमें ऐसा लगता है कि जैसे हम कहीं भटक गए हैं। भूले भटके कभी दोनों एक साथ मुलाकात हो गई तो क्यों और कैसे के बीच ही भटकते रहेंगे आप। यदि उन दोनों के साथ एक साथ बात हो गई, एक साथ मुलाकात हो गई, तो हम क्यों और कैसे के बीच में ही भटकते रहेंगे। देखो बच्चों, अब यहाँ क्या दिखाया है, गुरुजी नमस्ते, किधर चले? नमस्ते, जरा बाजार जा रहा हूँ। बाजार? क्यों क्यों क्यों? गेहूं पिसवाना है इसलिए। बाजार? कैसे कैसे कैसे? साइकिल पर। वैसे निकला तो पैदल था, पर थैले पर थैली देख शिवदास ने अपनी गाड़ी दे दी। अच्छा, गेहूं पिसवाना है। क्यों क्यों क्यों? अरे आटा जो चाहिए। पिसवाना? कैसे कैसे कैसे? चक्की में भई। आटा? क्यों क्यों क्यों? क्यों भैया, रोटी नहीं बनाएंगे? रोटी? कैसे कैसे कैसे? अरे आटे को सानेंगे, बेलेंगे, तब पकाएंगे, आग पर फुलाएंगे, सानेंगे। क्यों क्यों क्यों?
सुनो, सने आटे में थोड़ा पानी रहता है न, आग पर तपने से यही पानी भाप बनकर बिली हुई रोटी को पकाता है, इसलिए सानेंगे। देखो बच्चों, आप देख रहे हैं ना कि क्योंजीमल और कैसलिया दोनों के बीच में ये बेचारे बूढ़े बाबा फंस गए। ये गुरुजी हैं, ये स्कूल के अध्यापक हैं, इसलिए इन्हें गुरुजी कहा गया है और ये इनके बीच में फंस गए। क्यों फंस गए? क्योंकि ये दोनों इन्हें क्वेश्चन पूछ पूछ कर, प्रश्न पूछ पूछ कर परेशान कर रहे हैं। इन्होंने पूछा, कहाँ जा रहे हो? कि आटा पिसवाने। क्यों जा रहे हो? कि आटा खाना है, रोटी बनानी है। उसी बीच कैसे पूछ लेता है कि किस लिए जा रहे हो, कैसे कैसे जा रहे हो, कि साइकिल पर जा रहा हूँ। निकला तो पैदल ही था लेकिन आ, निकला तो मैं पैदल ही था लेकिन थैली देख शिवदास ने अपनी गाड़ी दे दी, यानी साइकिल दे दी, इसलिए मैं साइकिल पर जा रहा हूँ। गेहूँ पिसवाना है, क्यों? अब ये भी पूछ रहे हैं कि गेहूँ क्यों पिसवाना है। अरे गेहूँ क्यों पिसवाए जाते हैं भाई? गेहूँ आटा बनाने के लिए पिसवाए जाते हैं। फिर पूछते हैं कैसे कैसे कैसे? चक्की में भाई आटा क्यों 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 भैया रोटी नहीं बनाएंगे? भैया रोटी बनाने के लिए ही तो आटा पिसवाते हैं, उसे क्यों बनाएंगे रोटी, कैसे बनाएंगे? कि उसे सानेंगे, फिर बेलेंगे, फिर तवे पर पकाएंगे और फिर फुल आग पर फुलाएंगे, तब वह रोटी बनेगी। सुनो, सने आटे में थोड़ा पानी रहता है और आग तपने पर यही पानी भाप बनकर बिली हुई रोटी को पकाता है, इसलिए सानेंगे। अब देखो बच्चों, सानेंगे कैसे कैसे कैसे? तुमने कभी देखा नहीं है क्या? परात पर आटा निकालेंगे, चुटकी भर नमक डालेंगे, फिर धीरे धीरे एक हाथ से पानी डालते हुए सानना शुरू करेंगे। पहले पहले सारा आटा बिखरेगा, फिर उसे समेटेंगे और अच्छे से सान लेंगे। समझे? अच्छा, परात पर क्यों क्यों क्यों, कैसे कैसे कैसे? गुरुजी, तुम लोगों की क्यों और कैसे में तो मेरी चक्की ही बंद हो जाएगी। बंद हो जाएगी? क्यों क्यों क्यों? बंद हो जाएगी? कैसे कैसे कैसे? लेकिन तब गुरुजी साइकिल पर सवार फुर हो चुके थे। देखो बच्चों, क्यों और कैसे के चक्कर में गुरुजी को कितनी देर हो गई। गुरुजी को इतनी देर हो गई कि वह उनके चक्कर में इस तरह से फंस गए। वो पूछते ही रहे और वो फंस गए। कैसे फंसे? कि अब आटा कैसे साना जाएगा? आटा कैसे साना जाएगा? आटा इसलिए ऐसे साना जाएगा कि वह परात में निकालेंगे, चुटकी भर नमक उसमें डालेंगे, फिर धीरे धीरे एक हाथ से पानी डालते हुए उसको सानना शुरू करेंगे। पहले पहले सारा आटा बिखरेगा। पहले तो सारा आटा फैल जाता है पूरी परात में, फिर हम उसे इकट्ठा करते हैं और अच्छे से सान लेते हैं। तो फिर वो पूछते हैं, परात अच्छा परात पर क्यों क्यों और कैसे कैसे? इतनी बात सुनकर गुरुजी बोलते हैं कि तुम्हारी क्यों क्यों और कैसे कैसे में तो मेरी चक्की ही बंद हो जाएगी। लेकिन तब तक गुरुजी और वो फिर चक्की बंद हो गई, हो जाएगी, इस बात को सुनकर फिर क्यों क्यों और कैसे कैसे कर, कहने लगे। लेकिन इतनी बात सुनकर गुरुजी तो साइकिल पर सवार होकर वहाँ से जा चुके थे, वहाँ से फुर हो गए थे। तो ये देखो बच्चों, जब कोई एक ही बात को बार बार दोहराता है और अपने प्रश्नों को बार बार पूछता है तो एक मनुष्य परेशान हो जाता है। और जब वह परेशान हो जाता है तो उसे वो बीच राह में छोड़कर ही चला जाता है। लेकिन हमें क्या करना चाहिए? जैसे गुरुजी ने उनके सारे सवालों के जवाब दिए, उसी प्रकार हमें भी उनकी तसल्ली तो कर लेनी चाहिए, लेकिन जब वो हमें ज़्यादा परेशान करें तब हमें छोड़ देना चाहिए कि हम उससे ज़्यादा बात ना करें, क्योंकि हम भी परेशान हो जाते हैं। तो बच्चों, हमें कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए कि जो हम दूसरों को परेशान करें। दूसरों को परेशान करना अच्छी बात नहीं है। अब देखो बच्चों, हम इसके शब्दार्थ और कठिन शब्द भी करेंगे, लेकिन वो कल करेंगे। ठीक है? धन्यवाद।